हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का आपके अपने चैनल में। और आज के इस सेशन में हम लोग करने वाले हैं जनजाति करते आ रहे हैं, उसमें हम लोग मुंडा मुंडा जनजाति करेंगे। बहुत ही इम्पोर्टेंट है किसी भी एग्जाम के लिए झारखंड का, चाहे वो जेपीएससी हो या jssc अन्य एग्जाम जहाँ पे झारखंड का सेक्शन पूछा जाएगा। तो इससे पहले हम लोग संथाल और ओरांव ओरांव का हम लोग कर, कर लिए हैं, तो आप उसको जाकर देख लीजिए उस वीडियो को, और उसके बाद इसको देखिए, सीक्वेंस वाइज सही रहेगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं इसको। इसमें क्या है महत्वपूर्ण बातें देख लेते हैं। तो इन इस जनजाति को कोल के नाम से भी जाना जाता है, ध्यान रखिएगा, मुंडा को कोल के नाम से भी जाना जाता है। मुंडा झारखंड की तीसरी सर्वाधिक जनसंख्या है। मैं पहले के वीडियो में बताया हूँ सोम हो के, तो देखिए ये संथाल सबसे ज़्यादा हो रहा, फिर मुंडा, मुंडा मुंडा यानी कोल तीसरी सबसे बड़ी है, उसके बाद चौथी हो है, उसके बाद खड़िया है। तो ध्यान रखिएगा तीसरी सर्वाधिक जनसंख्या किसकी है, मुंडा की, यानी कि कोल की। जनजातियों की कुल संख्या, इनका प्रतिशत कितना है, पूछा गया क्वेश्चन है, इंपॉर्टेंट है। तो यह है चौदह दशमलव दो दो। मुंडा शब्द का सामान्य अर्थ क्या है, विशिष्ट व्यक्ति, तथा विशिष्ट अर्थ गांव की राजनी राजनीतिक प्रमुख। विशिष्ट व्यक्ति और विशिष्ट का अर्थ है गांव की राजनीतिक प्रमुख, मतलब एक तरह से बोल सकते हैं लीडर। मुंडा जनजाति का संबंध किससे है, तो प्रोटो ऑस्ट्रेलाइट प्रजाति समूह से है। मुंडा जनजाति का संबंध प्रोटो ऑस्ट्रेलाइट प्रजाति समूह से है, इसको ध्यान में रखिएगा। फिर आपका मुंडा लोग क्या, मुंडारी भाषा इंपॉर्टेंट है, कौन सी भाषा का प्रयोग करते हैं, मुंडारी भाषा। और भाषाई विशेषताओं के आधार पर इनका संबंध क्या है, ऑस्ट्रो एशियाटिक भाषा परिवार से है। मुंडा समय को होड़को तथा अपनी भाषा को होड़ो जगर कहते हैं, इंपॉर्टेंट है, पूछा गया है। होड़को और होड़ो जगर कहते हैं, स्वयं को होड़को कहते हैं और अपनी भाषा को होड़ो जगर कहते हैं। तो मुंडा जनजाति परंपरागत रूप से एक जगह से दूसरी जगह पर प्रवास करती रही है। आर्यों के आक्रमण के बाद यह जनजाति आजिमगढ़ यानी आजमगढ़ उत्तर प्रदेश में बस गई। कालांतर में मुंडा जनजाति का प्रवास कालंजर, गढ़चित्र, गढ़ नगरवार, गढ़ धारवाड़, गढ़ पाली, गढ़ पिपरा, मांडर पहर और बिजनागढ़, हर हरदीनागढ़, लखनौरगढ़, नंदनगढ़, नंदनगढ़ यानी बेतिया बिहार में जो है, रिजगढ़ यानी कि राजगीर बिहार, पूछा गया क्वेश्चन है, तथा रुईदासगढ़ में होता रहा है। रुईदासगढ़ में से यह जनजाति दक्षिण की तरफ प्रवासित हुई तथा ओम ओमे डंडा यानी बुरमू झारखंड में आकर बस गई। तो देखिए कैसे ये यहाँ पे दिया गया है इस तरह से।
आजिमगढ़ से कालंजर, ये रिपीट नहीं करूंगा मैं, आप लोग देख लीजिए किस तरह से ये इधर चल के आए हैं झारखंड में। फिर है झारखंड में इस जनजाति का आगमन लगभग 600 ईसा पूर्व हुआ। झारखंड में मुंडा जनजाति का सर्वाधिक संकेंद्रण कहाँ है? रांची है, ध्यान रखिएगा। सबसे ज्यादा पॉपुलेशन उनका कहाँ है? तो रांची में है। इसके अतिरिक्त गुमला, सिमडेगा, पश्चिमी सिंहभूम तथा सरायकेला खरसावां में भी यह निवास करते हैं। तमाड़ क्षेत्र में रहने वाले मुंडाओं को तमाड़ी मुंडा या पातर मुंडा कहा जाता है, ध्यान रखिएगा। 2022 में हुए एक संविधान संशोधन के द्वारा मुंडा जनजाति के पर्याय के रूप में तमारिया या तमाड़िया को शामिल किया गया है। इंपॉर्टेंट है, लेटेस्ट अपडेट है, पूछ सकता है, ये ध्यान रखिएगा इसको। यह जनजाति केवल झारखंड में ही पाई जाती है। पूछा गया क्वेश्चन है कि मुंडा जनजाति किस राज्य में पाई जाती है, तो सिर्फ यह झारखंड में पाई जाती है। वर्तमान समय में संचार साधनों के विकास के कारण यह जनजाति झारखंड के संलग्न राज्यों में भी कमोबेश संख्या में निवेश करती है। मुंडाओं द्वारा निर्मित भूमि को खूंटकट्टी भूमि कहते हैं और इनकी प्रशासनिक व्यवस्था को खूंट का आशय यानी परिवार से है। यह जनजाति मूलतः झारखंड में ही पाई जाती है। नेक्स्ट है आपका इसमें मुंडा जनजाति की भाषा मुंडारी है, ध्यान रखिएगा। भाषा कौन सी इनकी? मुंडारी है तथा इसकी लिपि का नाम मुंडारी बनी है। भाषा मुंडारी और लिपि मुंडारी बनी है, जिसका जिसका आविष्कार उन्नीस सौ बिरासी ईस्वी में उड़ीसा के रोहित दास सिंह नाग ने किया है। अब आगे इसमें देख लेते हैं मुंडाओं का समाज एवं संस्कृति किस टाइप से है, तो उसको देख लेते हैं। तो देखिए, सामाजिक स्तरीकरण के दृष्टि से मुंडा समाज ठाकुर, मानकी, मुंडा, बापू, भंडारी एवं पातर में विभक्त है। मुंडा जनजाति में सगोत्री विवाह वर्जित है। मुंडाओं में विवाह का सर्वाधिक प्रचलित रूप आयोजित विवाह है। विवाह के अन्य रूप निम्न है, तो देखिए क्या है, राजी खुशी विवाह, वर वधु की इच्छा सर्वोपरि। फिर है हरण विवाह, पसंद की लड़की का हरण करके विवाह। फिर है सेवा विवाह, ससुर के घर सेवा वर वधु मूल्य चुकाया जाना। हट विवाह, वधु द्वारा विवाह होने तक वर के यहाँ बलात् प्रवेश कर, करके रहना, मतलब जबरदस्ती रूप से रहना। अब है सामाजिक व्यवस्था से संबंधित विभिन्न नामकरण, तो देख लेते हैं, इंपॉर्टेंट है ये, मैं सारे में बता रहा हूँ, आप सभी का ध्यान रखिएगा, कंफ्यूज नहीं होना है। तो मुंडाओं का जो युवा गृह उसको बोलते हैं गतियोड़ा, पूछा गया क्वेश्चन है। फिर है विधवा विवाह को सगाई, ग्राम प्रधान को मुंडा, ग्राम पंचायत प्रधान को क्या बोलते हैं तो हाथू मुंडा। ध्यान रखिए, ग्राम प्रधान को मुंडा और ग्राम पंचायत प्रधान को हाथू मुंडा, और पढ़ा पंचायत प्रधान को मानकी, और कई गांवों से मिलकर बनी पंचायत को पढ़ा या पढ़ा कहते हैं। फिर यहाँ देखिए विवाह को अरंडी कहते हैं, वधु मूल्य को पूरी गुनोंग कहते हैं, ग्राम पंचायत को हाथू कहते हैं और पंचायत स्थल को अखड़ा कहते हैं तथा वंश कुल को खूट कहते हैं।
आगे इसमें जो दिया गया वो है, यदि स्त्री तलाक देती है तो उसे वधु मूल्य यानी गनोक टका लौटाना पड़ता है। इस जनजाति में तलाक को साकमचारी, इंपॉर्टेंट है, पूछा गया क्वेश्चन है, साकमचारी कहते हैं तलाक को, के नाम से जाना जाता है। अधिकांशतः मुंडा परिवारों में एकल परिवार पाया जाता है। मुंडा परिवार में सत्तात्मक तथा पितृवंशीय होता है। इस जनजाति में वंश कुल की परंपरा को खूट के नाम से जाना जाता है और इस जनजाति में गोत्र को क्या बोलते हैं, कीली के नाम से जाना जाता है। रिजले द्वारा मुंडा जनजाति के 340 गोत्र बताए गए। ध्यान रखिएगा कि किसके द्वारा बताया गया, तो रिजले के द्वारा। उरांव जनजाति गोत्र और उनके प्रतीक देख लीजिए, तो नाग गोत्र प्रतीक है सांप, बोदरा मोर, सोए है सोल मछली, मुंडू है बिरनी, हीरो है कछुआ और करकेटा है पक्षी। और भी है इधर धान का वेग धान, वेंगरा का घोड़ा, अदई का मछली, टोपनों का लाल चींटी, पूर्ति का घड़ियाल, बारजो का कुसुम फल और हंसा का हंस। नेक्स्ट पॉइंट है इसमें सोमासी मुंडा ने मुंडा जनजाति को तेरह उप शाखाओं में विभाजित किया है, जिसमें माहली मुंडा तथा कंपाट मुंडा सर्व प्रमुख है। सोसो बोंगा पूछा हुआ क्वेश्चन है, यह एक प्रकार का वैलेट यानी मुंडा जनजाति की प्रसिद्ध लोक कथा है। ध्यान रखिएगा कि सोसो बोंगा क्या है, मुंडा जनजाति की प्रसिद्ध लोक कथा है जो इनकी परंपरा एवं विकास क्रम पर प्रकाश डालता है। इस जनजाति में महिलाओं द्वारा धान की बुआई करना, महिलाओं के छप्पर पर चढ़ना तथा महिलाओं को दाह संस्कार में भाग लेने हेतु शमशान घाट जाना वर्जित है। इस जनजाति में गांव की बेटियों द्वारा सरहुल का प्रसाद ग्रहण करना वर्जित है। इस जनजाति में पुरुषों द्वारा धारण किए जाने वाले वस्त्र को बटोई या केरिया तथा महिलाओं द्वारा पहने जाने वस्त्र को परिया कहा जाता है। अब ये क्वेश्चन पूछा गया है, तो इस जनजाति के प्रमुख पर्व सरहुल यानी कि बाहा पर्व, जो कि चैत माह के शुक्ल पक्ष की तृतीया को बसंत बसंतोत्सव के रूप में मनाया जाता है। फिर एक कर्मा जो कि भादो माह के शुक्ल पक्ष की एकादशी को और सोहराई कार्तिक अमावस्या के पशुओं के सम्मान में। फिर है रोआपूना धान बुआई के समय में, बतौली है आषाढ़ में खेत जुताई से पूर्व छोटा सरहुल के रूप में। बुरु पर्व दिसंबर माह में मनाया जाता है, इंपॉर्टेंट है ये, पूछा गया क्वेश्चन है। मागे पर्व, फागु पर्व, होली के समरूप जतरा, जुमनवा आदि में। अब है मुंडा कृषि पशुपालन करते हैं, मुंडा कृषि व पशुपालन करते हैं। पूजा पशु पूजा हेतु आयोजित त्योहार को सोहराय कहा जाता है। पूछा गया है कि सोहराय फेस्टिवल किससे जुड़ा हुआ है, त्योहार जो है। मुंडा सभी अनुष्ठानों में हड़िया एवं रान का प्रयोग करते हैं। आर्थिक उपयोगिता के आधार पर इनकी भूमि तीन प्रकार की होती है। तो देख लीजिए, एक पंकु होता है जो हमेशा उपज देने वाली भूमि है, नागरा होता है जो औसत उपज देने वाली है, और खिरसी है बालू युक्त भूमि। अब है इनका धार्मिक व्यवस्था, तो धार्मिक व्यवस्था देख लेते हैं। इस जनजाति का सर्व प्रमुख देवता सिंहबोंगा यानी सूर्य का प्रतिरूप। सिंहबोंगा पर मुंडाओं द्वारा सफेद रंग के फूल, सफेद भोग पदार्थ, सफेद मुर्गे की बलि चढ़ाने का प्रचलन है। इनके अन्य प्रमुख देवी देवता हैं हातू बोंगा यानी कि ग्राम देवता देव देसाउली है गांव की सबसे बड़ी देवी। खूट हंकार ओड़ा बोंगा कुल देवता को कहते हैं। फिर है इंकर बोंगा जल देवता को, बुरु बोंगा पहाड़ देवता को। आगे है मुंडा पूजा स्थल को सरना कहते हैं, इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा। मुंडा गांव का धार्मिक प्रधान पाहन कहलाता है, जिसका सहायक पुजार या पनभरा होता है। ध्यान रखिएगा कि पाहन का सहायक क्या होता है, पुजार या पनभरा। इस जनजाति में ग्रामीण पुजारी को डेहरी कहा जाता है, ध्यान रखिएगा। फिर है मुंडा तांत्रिक एवं जादुई विद्या में विश्वास करते हैं तथा झाड़ू फूंक करने वाले को देवड़ा कहा जाता है। ये क्या है, जादुई विद्या में विश्वास रखते हैं, ध्यान रखिएगा। और ऐसे कार्यों करने वाले को, जैसे झाड़ू फूंक करने वाले को क्या बोलते हैं, देवड़ा कहा जाता है। मुंडा समाज में शवों को जलाने तथा दफनाने दोनों प्रकार की प्रथाएं विद्यमान है, परंतु दफनाने की प्रथा अधिक प्रचलित है। जिस स्थान पर मुंडा जनजाति के पूर्वजों की हड्डियां दबी होती है उसे शासन कहा जाता है। शासन में पूर्वज मृतक की स्मृति में शिलाखंड रखा जाता है, जिसे शासन दीरी या हड़गढ़ी कहा जाता है। वीवीआई कर लीजिए, इस पॉइंट को बहुत बार पूछा गया है। फिर से देख लेते हैं, शासन में पूर्वज मृतक की स्मृति के शिलाखंड रखा जाता है, मतलब कि जो शासन जहाँ पर हड्डियां दबी हुई उसमें एक शिलाखंड यानी पत्थर का कुछ बना के रखा जाता है, जिसे क्या होता है, शासन धीरी या हड़गढ़ी कहा जाता है। तो ये यहाँ पे मुंडा खत्म हो गया। अब हम लोग नेक्स्ट वीडियो में कवर करेंगे हो। उम्मीद करता हूँ तीन जनजाति हो चुका है और आप लोग को पसंद आ रहा होगा। तो बिल्कुल चैनल पे बने रहिए, सब्सक्राइब कर लीजिए, सेशन पसंद आ रहा है तो लाइक कीजिए, और आपको बहुत सारे एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत सारे सेशन बहुत जल्द मिलने।